जय माता दी दोस्तों, Jadui Totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, धार्मिक दृष्टि से सावन का महीना पूजा पाठ का होता है। भगवान शंकर को समर्पित इस महीने में पूजा पाठ के साथ सात्विक भोजन करने का विधान होता है। साथ ही बारिश का मौसम होने के कारण स्वास्थ्य के लिहाज से भी इस महीने में खान पान का विशेष ध्यान देना होता है। दोस्तों, सावन के महीने में कुछ चीज़ों का परहेज करना जरूरी होता है। वहीं कुछ चीज़ों को खाने से ईश्वरीय कृपा भी बनी रहती है और सेहत भी चकाचक रहती है। सावन में कुछ फल सब्जियों को बिल्कुल भी नहीं खाने की सलाह होती है। माना जाता है कि सावन में इन सब्जियों में विषैलापन बढ़ जाता है, जो सेहत के लिए ठीक नहीं होता है। दोस्तों, बाबा भोलेनाथ की असीम कृपा पाने के लिए भक्त सावन के महीने में व्रत और उपवास भी रखते हैं। इस महीने भगवान शिव की सच्चे मन से आराधना करने से सदा के लिए उनकी कृपा का पात्र बना जा सकता है और यह महीना रुद्राभिषेक के लिए भी उत्तम माना जाता है। और साथ ही सावन में खान पान का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि सावन के महीने में हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि सावन के महीने में क्या नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, सावन के महीने में दही का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा सावन में हरे रंग का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है, लेकिन सावन के महीने में हरी पत्तेदार सब्जियां खाने को मना किया जाता है। दरअसल ये वात को बढ़ाती हैं। इसके अलावा मानसून के दिनों में इनमें बैक्टीरिया और कीड़े भी देखे जा सकते हैं, इसलिए सावन में हरी पत्तेदार सब्जियां खाने की मनाही होती है। दोस्तों, सावन के महीने में कच्चा दूध नहीं पीना चाहिए, लेकिन बाबा भोलेनाथ का अभिषेक दूध से जरूर करना चाहिए, लेकिन इसका सेवन वर्जित होता है। इसके साथ ही सावन के महीने में कढ़ी भी नहीं खानी चाहिए। दोस्तों, सावन में पालक, मेथी, लाल भाजी, बथुआ, बैगन, गोभी, पत्ता गोभी जैसी सब्जियां खाने से बचना चाहिए। दोस्तों, सावन के महीने में बैगन नहीं खाया जाता। ऐसा माना जाता है कि बैगन अशुद्ध होता है और इस महीने में मांस मदिरा का सेवन भी नहीं करना चाहिए और हो सके तो इस पूरे महीने प्याज और लहसुन का भी प्रयोग ना करें। आप सात्विक आहार ग्रहण करें। चलिए अब जानते हैं कि सावन के महीने में क्या खाना चाहिए। दोस्तों, सावन के महीने में लौकी, तुरई और टमाटर जैसी जल्दी पचने वाली और बेल पर उगने वाली सब्जियां ही खानी चाहिए।
और इसके अलावा सावन के महीने में सेब, केला, अनार, नाशपाती, जामुन और आम जैसे मौसमी फल खाने चाहिए। और बात करें अनाज की तो सावन के महीने में आप चावल, गेहूं, मक्का, सरसों, मूंग और अरहर की दाल जैसे अनाज खाने चाहिए। आपको बता दें कि सावन के महीने में हरण खाने से पेट से संबंधित सभी बीमारियां दूर होती हैं और इस मौसम में गर्म और ताज़ा फूड, हॉट ड्रिंक्स ज़्यादा लेना चाहिए और सावन के महीने में ज़्यादा तला भुना भी नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों, सावन के महीने में आप अपने खान पान का ध्यान जरूर रखें ताकि आप शुद्ध विचारों से बाबा भोलेनाथ की पूजा और आराधना कर सकें। वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।